जैहिंद साथियों मैं सिभेंद्र मिस्राप सभी का लेर्निंग 24-7 पर वेलकम करता हूं फ्रेंड्स पिछली दो क्लासिस में आपने देखा कि हमने 2018 और 2016 सेप्टमबर में जो एक्जाम हुआ था उसका पेपर सॉल्व किया था आज हम लोग 2016 में ही जो फरवरी में एक्जाम ह उसका पेपर सॉल्व करेंगे मैं स्पार्ट का सॉल्यूशन में कराऊंगा आपको तो चलिए स्टार्ट करते हैं और प्रीवियस यह का मैं 24 तक क्का क्वेशन कराऊंगा अगर आप प्रीवियस यह कोई भी एक्जाम हो अगर आप उसमें पिछले पांच सालों तक क्के तो आपकी सफलता की जो चांसे हैं वो डबल हो जाते हैं बाद जान लोग आपकी सफलता की संभावना और भी बढ़ जाती है क्योंकि आप जब उस पिछले पांच सालों तक का क्वेशन देखोगे एनलिसिस करोगे तो आपको उस प्रीजाम के पैटरन के बारे में पता च हाला कि एक दो कोशन चेंज हो सकते हैं इसी बात नहीं है लेकिन लगभग चीजें वैसे होती है वही पैटरन होता है एकजाम में पूछने का तो आप लोग बड़े आसानी से कोशन कर सकते हैं अगर आप कोशन से परिचित हैं ठीक अगर कोई नया कोशन आता है तो आपको समय के अंदर नहीं कर पाऊगे और स्पीड ही सबसे महतपूर है अगर स्पीड नहीं है तो कोशन करने का कोई मतलब नहीं है कोशन करते हैं क्या मतलब उसका बागी कोशन आपके वैसे छूट जाएंगे तो इसलिए कोशन की प्रैक्टिस जरूर होने चाहिए मैस में प्रै गुड़े 111 बराबर एक लाख 10,000 प्लस 11 गुड़े 10 तो रिक्त स्थान में संख्या क्या होगी यानिकि जो खाली स्थान उसमें संख्या क्या होगी कुछ इस तरह से लिखा हुआ है बहुत आसान कोश्चन है जल्दी से आप लोग कमेंड बाक्स में अंसर दे दीजिए बड जाकि यह और यह बराबर हो जाए तो एक बात बता हूँ मैं कहता हूँ मालो आपको यहाँ पर क्या होना चाहिए एक्स होना चाहिए अब देखू एक हजार एक का गुड़ा किसे करना है 111 में करना है एक बात जान लो अगर कोई 3 अंग की संख्या है और उसमें एक हजार से गुड़ा करते हो तो खास बात यह होती है कि मालो अगर संख्या है एक दो तीन ठीक है और इसमें आप मल्टिप्लाई किसे करते हो 101 से करते हो तो आपको जो रिजल्ट मिलेगा वह यही संख्या क्या होगी दोहरा देगी यानि कि कुछ इस तरह से संख्या मिल जाएगी इसी तरह से अगर मालो 456 गुड़े एक हैर करते हो तीन अंकी संख्या है तो आपको क्या मिलेगा तो आप डाइट कर सकते हो बिना गुड़ा किये आपको 456-452 बार मिल जागा यानि कि संख्या क्या हो जाएगी दोहरा जाएगे अंग दोहरा जाएगे प्लियर है मेरे बा हो जाएगे हैं घल अब आपको इधर क्या मिला आप देखोगे क्या यहां पर क्या है ?draw तो मैं करते हैं यह प्लस में है इक तरक यह मांइनस हो जाएगा इनंगे एकल दम जा रहा बढ़ा सानी है से लिख सकते हो एकोल क्यआ हो जाएगा ut Cloud से समझ धर आप एक लांग ग्र स्ट्राइब 1111 में से आप एक से निकाल दोगे तो मिलेगा 1111 निकाल दो गिया होfront 11X से अब यहां से X कामान क्या ओगा 11 से keyboard होगा ये कोटा मिलेगा टो कोगे यानि कि आपका option number 2 correct हो जाएगा चलिए यह बात आपको समझ में आ गई होगी बस कुछ नहीं करना था बस क्यों घटाना था भाग करना था चलिए अगला कुछन देखते हैं अगला कुछन आपकी स्कीन पर दिखाए दे रहा है कुछन को देखे बहुत ही आसान कुछन है 15201 में 5 का स्थानी अमान प्लस 2669 में 6 का स्थानी अमान बराबर इंटू 10 बराबर 7 इंटू 10 ठीक है तो रिक्त अस्थान में संख्या क्या है देखो आपसे एक कलिकुल करा रहा है और बड़े असानी से आप लोग कर सकते हैं बहुत आसान कोशन आते हैं अर्सिटेट में 500,21 का लिकाना है अस्थानी अमान इस इसमें जो है आपको 5 का प्लेस प्लेस बेलू निकालना हो है 5 का पर प्लेस बेलू ठीक और फिर क्या करना है डायेट मैं इतना नहीं लिकता हूं इतना लिखने की bend pas का बता देता हो कॉश्चन आपकी स्थानी मन प्लेस लिखा और पांच क्या कर दो एक हजार कर दो यह निकि पांच का स्थानी मन क्या हो गया बोलो पांच पांच हजार हो गया बता सकते हो ना या ऐसे आप करते हो कि आप पांच के आप कितने अंख है तीन यूरो चिपकाई गया तो कया होगा तो बता सकते हो आप आचा इनको क्या किया है प्लस किया है क्लियर है इनको प्लस किया है यानि कि हम में कुछ इस तरह से पांच का स्थानिय मन कितना है बोलो पांच हजार है और छे का स्थानिय मन कितना है बोलो छे का स्थानिय मन 600 हो है और equal to क्या लिखा होगा है 7 into dash लिखा हुआ है मैं कर रहा हूँ भाई dash के जगह है आप क्या माल लो x माल लो हमने माल लिया x माल लिया clear है अब आप इसको बड़े सानी से solve ता सकते हो तो क्या इसको आप 500600 सकते हो एकोल टू क्या हो गया 7 X ठिक आप 7 से काटो यह divide होगा ना साथ से साथ से divide होगा कितनी बार जायेगा सत बड़े 56800 ठीक है यानि क्या आपका आंसर क्या हो जाएगा x ब्राबर कितना हो गया बोलो 800 हो क्या आपके option में 800 है तो बिल्कुल option number 3 आपका correct हो जाएगा क्या आपको यह बात समझ में क्या आपका था question में इसमें 5 का स्थानी मान 5000 यार इसमें 6 का स्थानी मान 6000 इनको क्या प्लस किया ओव भे इसका स्थानी मान इसका स्थानी मान प्लस करेंगे ठीक है और equal to यहां पर खाल स्थान पर क्या होगा ठीक है अगला कोशन देखते हैं बढ़े सानी से कर सकते हैं अगले कोश्चन को और देखें कोश्चन बहुत आसान है कोश्चन में क्या कहा है 36 और 48 के सार्व धनात्मक गुरन खंडों का गुरन फल बराबर 999 प्लस 9 इंटू डैस तो रिक्त स्थान में संख्या होगी यानि कि जो डैस से खाले स्थान है वहाँ पर संख्या क्या होगी अब ने मान लिया एक्स और अब डैस अने से हम अंसर कर सकते हैं तो आइए थोड़े सा कोशन को समझें क्या कह रहा है 36 और 48 के सार्व धनात्मक गुरन खंड का गुरन फल यानि कि 36 के जतने गुरन खंड होते हैं और 48 के जितने गुरन खंड होते हैं उनमें जो कॉमन है ठीक है उनको आपस में मल्डिप्लाइग करना है ठीक है और उसके बराबर होगा वो किसके है? 999 में प्लस 9 x के. समझ गए मेरी बात? कोशन में क्या कह रहा है? याई नि कि हमें क्या करना है? पहले बताओ, हम 36 का और 48 के फेक्टर लिखते हैं. यह बताओ, 36 किस से कटता है? बताओ, 36 किस से कटता है? तो सबसे पहले तो एक से कटेगा, टीक है क्या 12 से कटता है बिल्कुल कटता है कटता है ना अच्छा और किस से कटता है अठारे से कटता है और 36 खुद से भी कटता है 48 की बात करें एक से कटेगा दो से कटेगा तीन से भी कटता है 16 48 होता है चार से भी कटता है छह से कटता है नहीं कटता है ठीक है छह से नही कटता है और किस से कटता है आठ से भी कटता है 12 से 30-40 से भी कटता है अरब कहƠ Rama Nasais में के सार्व जनात्मा गुडबन खंडों और बा तो आपको दिश्कार 1 common है तो एक को ले या ना ले कुई श्कूशार मतलब रहें है च्बिशार 1 दो भी क्या है आपका蒜 common है थीन भी क्या है बोलो common है चार भी common है च्छे भी common है और क्या common है ? 12 भी common है, खीक है, 12 भी common है, clear, और बागे कुछ common नहीं है, अब मुझे एक बाद बताओ, यानि कि गुड़े 2, गुड़े 3, गुड़े 4, गुड़े 6, और गुड़े 12, clear है, समझ गए, यह जो आएगा, यह बराबर क्या है, बोलो, 992 और प्लस 9, हमने खाली इस्थान के तक तक तो क्या आपको यह बास समझ में आई, भाई सार गुड़न खंड के मतलब क्या आखा रहा है, दो को मैं इंग्लिज में भी कोशन पड़ दे रहा हूं, कहा रहा है, the product of the common positive factor of 36 and 48, clear है, equal to 999 प्लस 9X, clear, समझ गये, अब बताओ, इसको आप बने सानी से कर सकते हो, कि ने कर सकते हो, आप देखो, अब यहाद तो सब आप ऐसे multiply करो, नहीं तो अगर आपको थुड़ा सा Q वगरारा के बारे में जनकारी है, मैंने कहा है, तीस तक क्यों भी आत कर लो, यहाद तो आप multiply कर तो सब multiply में X पार्ट हो, और नहीं तो आपको पता है क्या है, यह और यह मिलकर बारे बनाएंगे, और यह तीनों मिलकर क्या बनाएंगे, बारे बनाएंगे, यानि कि बारे गुड़े, बारे गुड़े बारे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं और बराबर आपका क्या हो जाएगा आच्छा क्या इसको पच्छांतर कर लें तो माइनस क्या हो जाएगा 999 में equal to क्या हो जाएगा बोलो 9X हो जाएगा आपको पता है 12 का क्या है 12 का क्या होता है 78 होता है वरना multiply करके देखो 2 3 6 24 24 ठीक है फिर 6 में गुडा करो फिर 12 में गुडा करो या तो यह से समर्ट बनों किया अब माइनस नॉशन इन्यान में करना है आपको इक्वल डूग्डू क्या है नाइनक्स आ 1228 में से नुशन इन्यान में घड़ा कितना बचेगा साथ सो्च निच्छेगा एक्वल डू क्या हो समझ गए यह बात आपको समझ में आ गई हो यानि कि हमारा आंसर क्या आ जाएगा 81 आ जाएगा ठीक है अगला कोशन देखते हैं कोशन में कह रहा है 26,689 को 49 से भाग देने पर प्राप्त सेस्फलों के अंतर को 18 से भाग दिया जाता है तो सेस्फल क्या होगा देखो एक्जामन आप से क्योल कैक्लेशन करना चाहरा है वो चेक करना चाहरा है कि आपको फुड़ा भाग आता है कि नहीं आता है समझ रहे हो न वरना आपने बिहार में प्रेमरी स्कूलों का हल देखा है कैसे कैसे टीचर पढ़ा रहा है ठीक है आई ये देखते हैं इस question को देखें बड़ा सहरा क्या कहा रहा है 26,679 इसमें किस से भाग देना है 49 से भाग देना है ठीक है और फिर क्या कहा है 29,405 में किस से भाग देना है 34 से भाग देना है और जो यहां पर remainder बचेगा मालों यहां पर remainder बच गया और टू आं यहां पर रिमिंडर बच गया Chance रल्जा रिमिंडर बच गया अब इनी दोनों का अंतर लेना है और इनका इंका דीफ्रेंस लेना है ठीक है तो जो रीमेंडर आएगा वह बताना है ठीक है तो आप यह करो 49 से सब सुनार कर सकते हो भाग कर Lisa करना है he is 49 से भाग करो कि कि 50 border is module 26 तक कड़ेगा यह तीन अंक लेना है कितनी बाद जाएग आपो पता है 49 अकड़ को 10वर गुड़ा करोके 350 मिलेगा 5் 5 करोगे तो कितना मिलेगा सब्सक्राइब है Garjar 305 मिलेगा कि 955 मिस Minisha 5000ajaj झाले चाँचाट और एक सोपंचाइबे में से पाच और वहाँ पर लोगी तो आप देखो देखो 265 आंतर कितने का है तो आपको इस और आंतर जो है 70 का है यहीं कि दो 49 दुना साथ बार नहीं जाएगा छे बार जाएगा ठीक है क्योंकि जादे हो जाएगा 49 दुना आपका हो जाएगा 78 और 77 का यह निकि 6 बार ही जाएगा ठीक है छे बार जाएगा तो 6 बार जाएगा आप 6 नव बार में कठे गा हो नायक। नायकी शोविष चूविस कर सकते हो साथ में से दो गया कितना बचेगा बोलो पांच दो में से गया एक बचेगा पंद्रे आ गया यहां पर अब बताओ क्या बचे है नौ को उतार लिया कितनी बार जाएगा तो आपको पता है 49 चार का पढ़ा अगर 40 को इसको माल लें तो 40 यानि 44 होता है 160 यह 49 है यानि कि 160 से कम आएगा यानि कि 4 बर पहाणा आजा सकता है समझ रहो ठीक है यह गुड़ा करना आपको आना चाहिए ऐसे आपको सुचना है तो पहाणा जब इसको 49 से भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा तो आपको पता है जाएगा एक सो चपन आएगा ठीक है वह चार से मडिप्लेक 34 दहायम कितना होता है 340 ठीक है? 9.5 बार पहाणा पढ़ेंगे तो कितनी बार जाएगा? तो भी जयादे हो जाएगा ठीक यह निकी 8 बार जाएगाrü चिक जीक हो रिक एक 324 कि 238 जाएगा जाएगा तो कितनी बार जाएगा छे बार जाएगा 244 के 4 हो गया 6 तरीज लिए 288 थो कितना होता है 204 क्लियर है मैंने बास समच पा रहे हो अरे 34 पाचे 170 और कैसे निकालना 34 और जोड़ दो तो 204 आएगा कि नहीं है बिल्कुल आएगा अब सॉल्ब करोगे कितना मिला 16 मिला 5 और उतार लो अब 34 का मल्डिप्लाइए करो 35 कितना होता है 170 होता है लेकिन यह तो जादे हो जाएगा यानि कि 34 का ठीक है 34 का कितना होगा चार βारे एक 13 136 और हमां कि Penisे सजुए नौ बचाव 5 मिन से तिन गया 12 यहां 2 29 यहां पर कितना आगे इन दोनों का difference लोगे कितना मिलेगा humans 26 मिलेगा difference difference कितना मिलेगा difference बचना कि आए एक बाद कितना बचएगा रिमेंडर कितना बचेगा और Face कितना बचा और यहहीं हमारा हमारा how जाएगा उमीद है आपको यह समझ मैं होगी हमने क्या क्या है वह इसमें भाग क्या दिखा दिए मैं चाहता तो इसकी भी कर सकता था इससे बाइब आसे करना ये सीखना है ठीक है वह 49 को बाग करना बड़ी संख्या है आप स्वाज में आएंगे चीज़ें और आपके लिए टफ हो जाएंगी ठीक है तो हमने भाग के यह आप से कल्कुलेशन कराना चाहा रहाता है एक्जामन क्या आपको भाग देने आता है या नहीं आता है ठीक ठीक है चलिए अगला कोश्चन देखते हैं तो आप संन नमर क्या आप चार आपका करेक्ट जाएगा आठ नसर आएका न हाँ चलिए अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन आपकी स्कीन पे दिखाए दियरा है क्वेश्चन में कहा रहा है कि 36, 54 और 60 का सबसे छोटा सार्व गुड़ज डिवाइड बाइड बाइटी बराबर है यानि कि 36, 54 और 60 का सबसे छोटा सार्व गुड़ज यानि कि यह क्या कर रहा है कि बात कर रहा है देखो इंग्लिस में लिखा हुआ हुआ है स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टिपल आप 36, 55, 54 और 60 तो वही स्मॉलेस्ट कॉमन मल्टिपल या लोवेस्ट कॉमन मल्टिपल ठीक है ल्सीम जिसे कहते हो क्लियर वही चीज़ है कभी-कभी हिंदी बड़ी खतरनाक दे ल तो फ्रसा इंग्लिस पॉलिया गरो वहां से क्लियर हो जाएगा ठीक है पीपर आपको बेज दूंगा आप लोग देख सकते हो पीडिया मैं क्लास स्टार्ट होने से पहले भी आपको मैसेंड कर दूंगा टेलिग्राम चैनल पे टेलिग्राम चैनल पे आप लोग जुड़ पर मैसुद कर दिगा सीटेट जरूर लिख दीजेगा तो आपको उस गुरूप के लिंक सेंड कर दी जाएगी और आपको भेज दिया जाएगा उस मतलब लिंक भेज दिया जाएगा तो अब एड़ हो जाना ठीक है चलो तो इस कोचन में क्या कर रहा है हम से 36 और क्या है च से लिखते हैं साफों है निकाल सकते हो ओ सकते हो इसको नीषाद पंद करकें सो किसे लिखते हो बता है तो दो किसको दो इसको capable कई स्कौाइर गुड़े तीन का स्कौैर लिख सकते हैं पिछली वीडियो में बताया था जहना दूसरा चाह। है ठीक है चाउबन क्या होता है नौ च्वोड़े तीन का स्कायर लग सकते हो न ओ च्वोड़े क्या किन 13 को ऐसे समझ सकते हो क्या है आपको पता सॉठ क्या होता है तो बारे क्या होता है बई बारे 25.50 लिए क्या करना है अगर इस फॉर्म में लिख लिया तो आपको इतना पता हम चाहे कामन हो या ना हो हमेशा मैकसिमम पावर लेते हैं मैंने पिछली वीडिए отд Guard है मेरी वीडियो भी है LCM LCF पर मैंने पढ़ाया है वहां से आप देख सकते हो पूरा बेसिक आपको क्लियर हो जाएगा चाहे common हो या ना हमें सा क्या लेते हैं maximum power दो क्या common है दो सब में हैं लेकिन 2 की maximum power कितनी है तो आप कहोगे 2 की maximum power 2 है यानि कि 2 पर power 2 हम ले लिये इसमें ठीक है वह चोड़ी से छोड़ी संख्या जो दी गई संख्यां से क्या हो विभाजित हो जाए अब वह संख्या में अगर इसमें है तो हमने पास ले लिया अब इसको आप सॉल्म करोगे तो दो दूना चार और तीन तरिका नौ तरिक 27 ठीक है अच्छा पांच ओक का बीस यानि की बीस गुड़े हम क्या लिख सकते हैं बोली 27 लिख सकते हैं 27 दूना चोवन यानि कितना आएगा बोलो 540 आएगा ठीक है इतना आएगा 6 आएगा 6 हमारा करेक्ट आंसर हो गया यानि कि option number 3 हमारा करेक्ट हो जाएगा clear है समझ गया अगला question देखते हैं अगर speed slow हो तो भी बता देना आप लोग ठीक है मैं कोहिश्च कर रहा हूं कि आपको सारी चेंज समझ में आए और एक तो भाग विदी था भाग विदी आप सबको पता है इसको एलसे निकालने का चैड़ी अगला question देखते हैं अगला question आपकी skin पर दिखाई दे रहा है question को देखो question में क्या कह रहा है question में कह रहा है कि सोनु के पास पांच दर्जन टौफियां है पांच दर्जन यानि कि एक दर्जन में होता क्या बारा है तो पांच दर्जन यानि कि साथ टौफियां है उसने इनका एक तिहाई एक बटा तीन भाग अमिता को दो बटा पांच भाग अनि विदा को दे दिया सोनु के पास बची टॉफियों की संख्या है देखो सोनु के पास टॉफिया कितनी है तो यह है भाई सोनु ठीक है इसके पास टॉफिया कितनी है पाँच दर्जन ठीक है पाँच दर्जन टॉफिय है क्लियर है पाँच दर्जन टॉफिय है आपको पता है एक दर्जन में कितना होता है 12 होता है तो 5 दर्जन में कितना होगा तो अब करोगे गुड़े बारे कर दो कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा 5 दर्जन में कितनी टॉफी है 60 टॉफी ठीक है यानि कितनी टॉफी हो गई बोलो 60 टॉफी हो गई clear अच्छा उसने क्या किया है किसको किसको बांटा है अमिता को ठीक है उसने अमिता को बांटा है टॉफी अमिता को दिया है अनिल को दिया है और किसे दिया है हमीदा को दिया है ठीक है हमीदा को दिया है इसने टॉपी अमीदा को कितना दिया है तो 60 का कितना दिया है तो 1 बटा 3 दिया है हमीदा को अनिल को कितना दिया है 60 का 2 बटा 5 भाग दिया है और हमीदा को कितना दिया है हमीदा को कितना दिया है तो 60 का 1 बटा 12 भाग दिया है कटो कितना होगा वीस बचेगा यहां से कितना वेद बार्णच लुन च lihatया से 20 और यहां से आ गए बीज और यहां से आ आगए वार्रणच पच्छेत्य किली कितना प्सक्रा ब्सक्र हो लो गतना विस एकट 24 लड़ना है अगर दुस्मर मजबूत है तो उसकी इलाके में मत लड़ो अपने लाके में लड़ो तो घर पे लड़ना और एक्जाम में जाके plaisड़ा कोश्चन किया रहा है यहाई हिए एक सो 12 एकस्थान किया होगा था यानी कि कुछ ऐसे लिखा हूए और आपको बताना है रिकतस्थान में क्या होगा वही देखो रिकतस्थान इयानि कि एकस मानना था लिखा है 112 एकाई यानि कि once ठीक है प्लस बार है हजार यानि कि thousand ठीक है और equal to क्या लिखा हुआ है 110 12 अच्छा इसके साथ कुछ है कुछ नहीं है और dash फिर लिखा हुआ है हमने मान लिया भाई यहाँ पर एक्स दहाई अब बताओ इकाई मानी कि once तो यानि कि गुड़े एक कर दो प्लस बार है हजार है हजार का मतलब क्या होता है यहाँ पर एक हजार से गुड़ा कर दो ठीक है और equal to कि यहाँ पर क्या है तो खाली हें लिखा हुआ है एक्स दहाई यानिए एक्स गुड़े क्या करना है दस करना है गुड़ है स्मझ गए बताओ यहां से क्या मिले का 11 अ कि एम उद्ब already तो इसको इधर ट्रांशेर करोगे तो क्या मपलस है यहाँ पर हो जाएगा माइनस और इधर क्या मिलेगा 10x समझ गए अब मुझे बताओ कि यह 12000 है और यह 110012 है और यह क्या है 112 अच्छा इसको आप जोड़ोगे तो कितना मिलेगा बोलो 12000 112-1100 अब बताओ इसमें से इसको माइनस करोगे तो दो मेंसे दो गया कितना बचाए 0 एक बचेगा बचेगा अब बताओ दो मेंसे एक गया कितना बचेगा कि एक निकी कितना आगया आपका आंसर ग्यारा सो एक्वल्ट कितना है 10 ठीक है ग्यारफ का अंसर आगया 10 अब एक एक्स इक्वल्ट क्या होगा दस टे डिवाइड करो कितना आएगा बोलो समझ गए और हमने इस तरह से सॉल्व करके आपका अंसर निकाल दिया यह पच्छांतर करना आपको पता होगा चलिए अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन आप देखिए कोश्चन में कह रहा है एक ही माप कि तेज बोतलों में कि 51 लिटर और 750 mm दूद भाय जाता है ऐसी 16 बोतलों में दूद की मातर है तो पहले देखे हैं कि एक बोतलों में किज़ ना दूद आता है फिर 6000 का निकाल देंगे ठीक है तो बताओ एक बोतल जाता ये कैसी निकाल देंगे थर सो गया सब घर सेबान गया यानि कि कि मिली लीटर एने की एमल ठीक है क्लियर है समझ गए अब मैं कहा रहा हूं कि यह लीटर है यह मिली मीटर है तो मेरा कहा रहा है कि आप इसको या तो लीटर में कर लो सबको या मिली मीटर में कर लो मिली लीटर में करोंगे तो भाग दूरे में ज्याद्य अच्छा रहेगा म मिली लीटर में कर लेते हैं वरना पॉइंट लगेगा क्या मतलब है तो 51 लीटर को क्या हम 51,000 मिली लीटर लिख सकते हैं मिली लीटर लिख सकते हैं कैसे लिखेंगे आपको पता है कि एक लीटर बराबर कितना होता है 1000 मिली लीटर होता है ठीक है एकहार मीली लिटर होता है, यानि कि लीटर को अगर मीली लिटर में करना है तो एकहार कर देंगे ये बात आपको समझ में आ गई हो कि clear है अब इनको जोड़ोगे तो कितना मिलेगा बोलो कि 5750 ml मिलेगा कुल दूध इतना है इसे कितने बोतलों भरा गया है 보ցतल इसं बोतल में बड़ा गया है तो 23 की आपको क्या मिल जाएगा कि एक बोतल में होग внут جोंग ने सकते हो अब से भाग करोगे तेज से भाग करो क्या दिए थीय लो तेस जूना च्छियालीज बचा कितना? पांच बचा ठीक है, पांच और साथ सफ तावन्ट, तेस जूना च्छियालीज ठीक, बचे का, कितना? 11 बचेगा, यानि कि 115 यहां से निकल के आए, 353 ए 115 और ए 1 जिरू चिपका दो, यानि कि आपक आंसर कितना आ या बोलो? बाइस सो पचास यानि कि एक बोटल में कितना भरा गया बाइस सो पचास हमेल भरा गया भाई बोल देते हैं एक बोटल ठीक है एक बोटल में दूद की मात्रा ठीक है फिर बाइस सो पचास हमेल एक बोटल में भरा गया आप कहा है कि 16 बोतलों में दूद की कितनी मात्रा होगी तो 16 बोतलों में दूद की मात्रा अगर 16 बोतलों में दूद की मात्रा बतानी है आपको तो आप क्या करोगे एक बोतल में 250 ml 16 बोतलों में कितना भरेगा 16 से गुड़ा करोगे कितना आएगा 16 का गुड़ा होगा 0 में 0 सब्सक्राइब करोगे तो क्या हो जाएगा तो बड़े सानी से आपने देखा किसा आपको समझ में आई किसी मांचित्र पर आधा सेंटीमीटर की दूरी भूमी पर दो सो किलो मीटर की दूरी को निरूपित करता है यानि कि मांचित्र में अगर कोई आधा सेंटीमीटर का डिस्टन्स दिख रहा है ठीक है तो वह एक्चुल में कितना होगा जमीन पर 200 किलो मीटर का होगा ठीक है दूरी को निरूपित करती है ठीक यदि भूमी पर दो नगर अठारह सो किलोमीटर की दूरी पर इस्थित हैं तो मानचित्र पर उनकी दूरी होगी यानि कि आधा सेंटीमीटर की दूरी कितने को रिप्रेजेंट कर रहा है 200 किलोमीटर को तो अगर दो सहर 1800 किलोमीटर की दूरी पर है तो यह 1800 किलोमीटर की दूरी मानचितर पर कितनी दिखाएगा समझ गए आए देखते हैं क्या यह बात समझ पर रहे हो यार मानचितर पर यहां पर बना दिया इसे मालवो, ऐसे बना दिया, किसी स्टेट का मांचित्र है, ठीक है? और यहां पर एक जगह है, A, यहाँ पर एक जगह है B, और इसके बीच की दूरी बटान गुजाँ है, ठीक है? लेकिन व्यां बोर्ड बनाया है, अब यहां नापो गएखे तो कितना दिखाएगा? यहां पर हम लिखेंगे यह दूरी कितने की अठारे सो किलोमेटर रही है तो वास्तों में तो यह तो यह तो आप जब देखो कि उस जगह दूसरी जगह के बीच की दूरी है लेकिन बोर्ड पर तो यह तो आपको पर रखे तो कुछ आएगा तो मालों यह आ गया आपका कहते हैं 18 कितने को 800 मीटर को या 800 सो किलोमीटर को यह कहने का मतला तो को समझ अच्छेम मेरी बात चली मैजए देखते हैं तो क्या क्या robić अधा सेंटीमीटर कितने को दिखा रहा है cost 200 किलोमीटर जो दिखा रहा है दिखा रहा है ना क्या करो तो भाई 800 किलोमीटर की दूरी है, तो गुड़े क्या कर दो, भाई इसको 18 बनाना है 200 को, भाई 200 किलोमीटर की दूरी 10 सेंटीमीटर मांचितर में है, तो 1800 किलोमीटर की दूरी कितनी होगी मांचितर में, तो आप क्या करो, गुड़े 9 कर दो, अगर 9 से गुड़ा कर दे, तो 800 हो जाएगा तो नो का गुरा शिते हों कि अलो यह कि बंटा दो सेंटीमेटर हो जाएगा यह खाले 800 कि Мих lange की दूरी 22 सेंटीमेटर धिखाएगा मैप में एक गया क्लिए ऑच्ऱ जाएगा साधे चार सेंटीमेटर लिखा हुआ है न प्ल क्या सेजी लिखा हुआ है simplify करके ज्यादा गुमना नहीं है पसे दो को calculation का तरीका आपको पता होना चाहिए कि calculation करनी कैसे समझ रहो ना मेरी बात चलो देखो ऐसे समझो जैसे मालो एक रूपए में मालो एक mango अरे यार एक mango कितने का है दो रूपए का है ठीक है तो आप से पूछा जाए चार रूपए का कितना मेंगो आएगा तो दो को क्या करें चार बन जाए तो गुड़े दो कर दो इधर दो गुड़े दो कर दो इधर तो दो मेंगो आएंगे कितने के दो मैंगों कितने की आएंगे तो आपको होगे चार के आएंगे बात समय में आ गए ठीक ऐसे करें तो इसी लिए हमने काई किरेट गुड़ा कर दिया तो ऐसे आप कर सकते हो चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन आपकी स्कीन पर दिखा जा रहा कोशन को देखे कह आए कि निमलिखित में से कौन सा सही नहीं है ठीक है एक मिली लीटर एक लीटर का सतांस है पहला अपसर यह गलत मिल गया ठीक है यहीं सही नहीं है एक मिली लीटर एक लीटर का सतांस अच्छा एक लीटर का सतांस यानि कि एक लीटर का सौवा हिस्सा एक लीटर का सौवा हिस्सा तो आपको पता है कि एक लीटर जो है एक लीटर बराबर क्या होता है एक लीटर बराबर एक हजार मिली लीटर होता है ठीक है एक हजार मिली लीटर है यानि कि आपका सकते हैं कि एक मिली लीटर एक हजार एमेल का हजारमा हिस्सा है ना कि सोमा हिस्सा है समझ गया अरे भई एक लीटर बराबर एक हजार एमेल तो आप बताओ एक हजार एमेल का है तो आप कहोगे सर कि हजारमा हिस्सा है ठीक है यानि कि कोशन में क्या कर रहा है एक मिली लीटर एक लीटर का सतांस है सतांस यानि कि सौमा हिस्सा है तो क्या एक लीटर का एक मिली मीटर सौमा हिस्सा है नहीं हजारमा हिस्सा यानि कि पहला आपसन नहीं क्या हो जाएगा वह गरत हो जाएगा यहीं सही आंसर है दूसरा क्या लिखा एक लाख बरावर एक सो हजार बिल्कु हुआ तो बिल्कुल हुआ यानि कि सही है पहला अपसर हो जागा पहला आपसर घलत है चलिए अगला question देखते है अगला question क्या है एक घनाभकार बक्सा तेरे सेंटिमीटर लंबा यह घना अभकार है ठीक है यह आपका क्या था क्यूब आइड था और अब क्या है क्यूब है एक घनाकार बक्से की भुजा 12 सेंटीमीटर है तनु इस बक्से में एक सेंटीमीटर भुजा वाले 3060 घन पैक करना चाहती है तो उन घनों की संख्या जो इन में पैक नहीं हो है यहाणी कि इसका आयतन एक बक्से का अधन दिया हुआ है और दूसरा एक घनाकार है जिसकी भुजा 12 सेंटीमीटर है तो इसका भी आप आयतन निकाल सक्ते है हो इस दोनों का आयतन प्रता चल गया अब इसमें यह सेंटीमीटर भुजा वाले यहिसंटीमीटर क्यूब इ नहीं पेक और पाएंगी वहीं पूछा है यानि कि जो हमारा क्यूबॉयड है पहला बक्सा ठीक है जो पहला बक्सा है उसका वेल्यूम कुपॉयाट का वोल्यूम कि वीबन मालल लीता है तो आप इसका लंबाए चुड़ाहे उचाही का अपसğimiz गुड़ा कर दो के तो वॉल्यूम निकल जाएगा यानि कि 13 गुड़े कितना है बोलो 11 और गुड़े कितना है नौ है ठीक और क्यूब का वॉल्यूम कितना है क्यूब का वोल्यूम हमने माल लिया V2 है ये कितना है तो 12 cm भुजा है भाई 12 cm भुजा है एक क्यूब होता है भुजा का क्यूब होता है ना क्यूब का वोल्यूम अब भुजा कितनी है 12 है यानि कि 12 का क्यूब क्या हो जाएगा इसका वोल्यूम हो जाएगा 12 क्यूब कितना ह भन पैक करना है यानि कि जो छोटा क्यूब है उसका वोल्यूम क्या होगा और यह कि इसमें पैक हो जाएंगे तो बड़े ऐसानी से बता सकते हैं उसमें इससे भांग कर रहे तो हम बता सकते हैं कि कि इसका जो आयतां है नहीं जो ढूवोग सब्सक्राइब कितना हो जाएगा 750 222 27 222 very है कोई मतलब नहीं है एक से दिवाइड करने का ठीक है अब बताओ ते रहे का गुढा ग्यारे में करो करो गया फिर क्था ग्यारे में करना है आप पता है परिये 9 का-9 की बढां किने मिलेगा वह 9 मिलेगा आप को पता है broker khuba 10ソ 3 3 00 मिलेगा आवको पता है इसमें एक जů है ज्यादे से गुडा कर लिए है तो 1 को मैनस करना पड़ेगा और एक कर दो अर Aí यह कर सकते हो ना 13 गुड़ेी करना है क्या हम इसको 35 गुड़े 100 माइनस 1 लिख सकते हैं तेरे गुड़ा 100 तेरे होगा 30 जाएगा क्लियर समझ गया बारे सो सतासी आ जाएगा और प्लस किसे करना है 2728 ठीक अब बताओ कितना होगा 2728 इसको प्लस करोगे तो सत्रे बारे कितना हो था अब रोग 29 हो था यानि कि 29 तो फिक्स है और ठीक है 28 ठीक है 29 घ्रणा बतां कितना हो था गburst JENN note 17 70 का साथ बचा कितना एक बचा जी को 1794 कितना हो गया याए डीक एक गनल साथ आफ़ोगे सुना हो गया एक साथ दो नो एक दस सुनना बचा कितना एक बचा एक दो एक तीन थीन हैदर पंदरे यानि कि आप 3015 घंप्यक कर सकते हो कितना पैक करना चाहती थी तरुन करना चाहती थी 3060 घंप पैक कितना कितने यहीजार 15 पैक की ठीक है यानि कितने घंड नहीं पैक कर पाऊगे तो आप माइनस कर तो कितना बचेगा 45 बचेगा यानि कि हमारा 45 घंड जो नहीं पैक होंगे 3060 में से ठीक है क्योंकि आयतन कितने के लिए है 15 यहीजार 15 घंड ही घंड के लिए हम में हमने रिखक का ने केम उपक से एक भागवकर नहीं है हमने तो सी जोड करना धियो आयतन हमने निकाल दिया और उसके आयतन से दोनों के आयतन को जोड़ करके उसमें भाग दे दिया तो भाग दे वह एक से भाग करना था पता है कोई मतलम नहीं है और इसमें अंसर निकाल दिया क्लियर है समझ गई बात याई कि 45 गन पहला आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा चलिए अगला कोशन देखते हैं कोशन में क्या कह रहा है किसी आयत की लंबाई तथा चोड़ाई करम से 48 cm और 21 cm है किसी वर्ग की भुजा इस आयत की लंबाई का दो तिहाई है इनके छेत्र फलो क वर्ग योग है बड़ा आसान कुश्चन है जल्दी से आप लोग ट्राइक का यह देखते हैं किसका आंसर आता है जलिष आप लोग आंसर दीजी बहुत ही आसान कोस्टन है जलिष आणसर दीज आप लोग किसी आयत की लंबाई लेंद कितनी है आयत की आतालीस है ब्रिस्ट कितनी है चोडाई कितनी है तो आपकों के सार एक्कीस चेंटीमीटर है किसी वर्ग की भुजा यह आयत के लिए था यह आयत के लिए यह बात थी किसी वर्ग की भुजा अब वर्ग की बात करते हैं इसकोईर की बात करते हैं यह रेक्टेंगल था यह इसकोईर की बात करते हैं आयत की लंबाई का दो तिहाई है वर्ग की भुजा वर्ग के लिए ज कितनी है 48 से कितना है वर की भुजा है वह कितनी है 32 सेंटी मीटर है और कहां इनके छेत्रफ़रों का योग कि आगर हम छेत्रफ़ल निकाले तो क्या होगा या यह लंबाई गुड़े चोड़ाई यानि कि 48 गुड़े कितना हो जाएगा थीक है तो 48 गुड़े किस गू Märum होता है 960 और 12 गुड़ा कर दो कितना हो जाएका यहांसे आ गया आपका अंसर मल्लिप्लाइ करो 20 का गुड़ा पहले 48 में करो तो 48 जुना होता है 96 जुरह चिपका 2960 आ गया फिर गुड़ा एक में कर दो 48 आगया 960 में 48 गोड़ोगी एक हजार आठा गया एक हजार सेंटीमीटर स्कॉयर ठीक है इसका छेतपल आ गया अब इसके शेतपल की बात करते हैं तो यहां पर छेतपल होता है वर्क का छेतपल क्या होता है बोलो भुझा का स्कॉयर पुझा कितनी है भाइ बंत्तीस है अब 32 गुड़े 32 जा तु गुड़ा करो या तो धुमускे बंत्तिसDrive का सकॉयर 1,024 स्कॉयर HHHHLab मि का होगा अब यह 08 होग सकते हैं कि आप मिल्कुल आपका अंसर कितना हो जाएगा बोलो 1032 हो जाएगा 32-3 72 स्कृयर है इनके च्षेतफलों का यह किलेर है यह बात को समझ में 35 बराबर है एक सप्ता हमें सेकेंडों की संख्या साथ सप्ता हमें मिल्टों की संख्या साथ दिनों में घंटों की संख्या पांच दिनों में सेकेंडों की संख्या क्लियर है आप देखो इसको करना कैसे है अगर इस कोशन में आपने दिमाग नहीं लगाया तो गुड़ा करने लगोगे या जैसे गुड़ा करने लगोगे सारक मेहनत बेकार ठीक है इसलिए मैं कहता हूँ प्रिवेश एर सॉल्व के रहो कोशन की तरीके पता रहेंगे कि इस गुड़े 36 गुड़े 25 ठीक है यह बराबर है किसके एक सप्ता हमें सेकंडों की संख्या के साथ सप्ता हमें मिंटों की संख्या के साथ दिनों में घंटों की संख्या के साथ दिनों में घंटों की संख्या तो होई नहीं सकती साथ गुड़े 24 होई नहीं सकता पांच दिनो सब्सक्राइब करते हैं हम मान लेते हैं कि कि यह बराबर है एक्स दिनों में सेकेंडों की संख्या के हम मान लेते हैं चेक करने का वाई तरीका बता रहा हूं वरना और भी तरीके हैं लेकिन मन कहा रहा हूं कि वह आप चेक करो आपसंसे चेक करें हम मान लेते हैं कि यह एक्स दिनों में सेकेंडों की संख्या के बराबर है ठीक है एक्स दिनों में सेकेंडों की संख्या के बराबर है ठीक है तो पताओ आपको पता है अगर एक दिन में सेकेंड की बात करें एक होगे इनको मेने में कवेड़ में कर दिया अचा थे सकंड की बात करें तो आप ने सेकंड और थे था याज़की एक दिन के स्विवेसं सेकंड होंगे टो हम ने मान लिए फा quiéndo X दिन में किटने सकंड होंगे तो हमने क्या लिख ज़ें यहां पर 24 गुड़े 60 गुड़े 60 रख़ दिया ठीक है यहां से x बराबर क्या हो जाएंगा बोलो तो भाई हम यह पूरा यहां पर in्टु में है ना तो यह जाए का पूरा डिपाइट हो तो आप एक्स बराबर हम लिखें कितना हो जाए का 672 गुड़े कितना हो जाए गा 36 गुड़े 25 और डिवाइड भाई 24 गुड़े 60 गुड़े 60 ठीक है काटो गया इसको तो काटो 5 से काटो 25 और 5 बार नहीं है हम 60 हो गया फिर 5 से काटो कितना आएगा यहां 12 आएगा और 12 से काटे न को कितना गानों एक धे जोब्स में साथ डिनों में जो संख्या ओगी जहाँ ने जो सेकंडार की संख्या हो गी की संख्या होगी वह इनको multiply करने पर आएगी ठीक है यह हमने चेक किया है यहां कि प्रॉप्र तरीका नहीं है इसको हमने क्या कि इस तरीके से चेक किया अगर एक्स का मान कुछ और आता और option में वह मान नहीं होता तो फिर हम कैसे करते आपने यहां से निकाला कि साथ दिनों म वही क्या होगा इसका गुड़नफल होगा यानि कि option number ए क्या लिखा है एक सफथा हो जाएक हो philosophy संख्या है माल लो अंसर कुछ और आजाता जो आपसर में नहीं होता तो क्या करते तो आप यहां पर इसको मिनिट रखते या कुछ और रखके चेक करते ठीक है समझ गए तो यह भी एक तरीका है इस तरीके से मुझे लगता है इस कोशनों करना चाहिए हलांकि और भी तरीके हैं वह क्यों सब्सक्राइब करने करते तो देखते और मिलता इसकार सफ का सब्सक्राइब करकेस हैं तो फिस जल के तरेकार की मुझे तो Barnes कोश्चन देखते हैं का रहा है जब ताजा मचलियों को सुखाया जाता है तो उनका भार एक तीहाई रह जाता है ठीक है सावी ने 2709 केजी ताजा मचली 27 रुपए प्रत केजी की दर से खरीदी और उन्हें सुखाने के पस्चात 275 रुपए प्रत केजी की दर से बेच दी उसका कुलाब हुआ ठीक है आज देखते हैं बहुत आसान कोस्चन है यानिकि उसने 2709 केजी मचली 27 रुपए करेट से खरीदा है ठीक है प्रत किलो के इसाब से यानिकि इसके अगर हम कॉस्ट प्राइज की बात करेंं सीपी की बात करें ठीक है कॉस्ट प्राइज की बात करें इसा कॉस्ट कितना पड़ा तो आपको होगे भाई यह 2709 किलो बुलो 2709 किलो मचली खरीदी है और कितने रुपए के इसाब से खरीदी है 27 रुपए प्रित किलो किसा आप से तिसका यह सिर्पी हो गया ठीक है और जब इसमें कहा है कि जब इसको सुखाया जाता है तो मचली का वेट कितना हो जाता है एक्तिहाई कम हो जाता है यानि कि अगर इसके एसपी की बात करें तो एक बात बताओ मुझे 2709 किलो लाई थी लेकिन सुखाने के बाद कितना हो जाता है एक्तिहाई हो जाता है यानि कि एक्तिहाई हो जा थक सेलिंग्स पूलंफ से खटा दो तो यानिकि प्रोफिट कि अगर मात करें प्रोफट की बात कर अब होता है स्पी माइनस सीपी यानिकि ला ब्रावर माइनस क्रेम मूले थी कितना हैytyy कितना है बोलो स्ब्र कितना है तो इसको 3 से भाग कर दो 3 से भाग कर दो कितनी बार जाएगा तो 397 जीरो तीन नौसो तीन ठीक है यानि कि हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं 903 गुड़े 97.5 ठीक है तो SP कितना है 903 गुड़े 97.5 और CP कितना है 279 गुड़े 27 अब बताओ क्या आप 903 कॉमन ले सकते हो पता है इसमें 3 से भाग करने पर ही 903 आए तो 903 कॉमन ले लो कितना बचेगा 97.5 माइनस कितना होगा बोलो तीन गुड़े 27 अब बताओ 903 यहां पर क्या मिलेगा बोलो 97.5 माइनस 81 हो गया क्लियर है तो 903 कुड़े कितना हो गया बोलो 97.5 माइनस 81 है तो 217 गड़े कितना बचेगा बोलो 16.5 यहीं हमारा क्या है प्रॉफिट है अब मुझे एक बात बताओ क्या आप इसको कर सकते हो जवाब इसका गुड़ा इसमें करोगा गुड़ा करना भी आसान है कैसे करोगे गुड़ा पताओ कैसे करोगे गुड़ा तो आप एक बार बताओ देखो गुड़ा करना कुछ स्थात्रा नहीं बता रहे है 903 ठीक है तो 903 को क्या आप 900 प्लस तीन लिख सकते हो और इसको 16 दस्मनों पांच क्लियर लिख सकते हो ना 900 का गुड़ा इसमें करोगे कितना आएगा 945 के पांच 964 कितना होता 288 कितना हो जाएगा 8 ठीक है और 9 एकम 9 और 9 5 कितना होता 14 होता है ठीक है और यहां पर डबल 0 है तो गुड़े 100 होगा यहां लेकिन दस्मनों लगा है तो 1-0 बढ़ जाएगा क्लियर है इतना मिल गया इतना मिल गया इतना मिल गया अब मुझे बता इतीन का गुड़ा इसमें होगा तो 35 15 के पांच और तीन च्छक अठारे एक तो इस तरह से आपको का आंसर कर सकते हो ठीक समझ गये क्लियर है आगला कोशन देखते है यानि कि 14,899 बे दस्मनों पांच रुपए आपका इसका फाइदा होगा कितना हो जाएगा आपसा नंबर 4 आपका करेक्ट हो जाएगा इसका आंसर कितना आ गया 14,899 बे दस्मनों पांच छिक चलिए अगला देखते हैं जुही ने 22 किल द्वारा 16 किलोमीटर की दूरी 51 किलोमीटर प्रति गंटा की चाल से स्कूटर द्वारा 20 किलोमीटर की दूरी 50 किलोमीटर प्रति गंटा की चाल से और कार द्वारा 50 किलोमीटर की दूरी 60 किलोमीटर प्रति गंटा की चाल से तैकि इन दूरियों को तै करने ही में लगा कु जोही ने बाइस्किल से त्या की है दूरी ना सोलग किलोमेटर के दूरी सबसे पहले आप एक चीज समझो आप मुझे एक बात बताओ आपने क्या पढ़ा है चाल बराबर दूरी बटा समय आप से पूछा क्या है समय पूछा है समय वराबर क्या आ जाएगा समय को इधर बेद दो चाल को नीचे कर दो यानि कि दूरी बटा चाल चाल को क्या कहते है दिस्टन्स समय ताइम डिको जोही ने बाइस्किल द्वारा सूले किलोमीटर के दूरी 15 किलोमीटर पर दल गंटे की चाल चली है, साथनों से ठीक है 1972 से दूरी चली है, फिर स्कूर्टर से दूरी चली है जो ही, ठीक है, बताओ, सधना बिलने के क्या रूगत थी přीच्च हिव से कार द्वारा, कार से भी चली है, ठीक है, चलो, साइकल से कितना चली है, कितने किलोमेटर की दूरी चली है, 16 किलोमेटर की दूरी चली है, ठीक है, अच्छा हमें क्या निकालना है, समय निकालना है, इसका समय निकालने, इसका समय निकालने, इसका समय निकालने, इसका समय 20 किलो मीटर की दूरी चली कितने किलो मीटर प्रति घंटा की चाल से 50 किलो मीटर से डिवाइड कर दिया कार से कितनी दूरी चली तो कार से दूरी चली कितना 50 किलो मीटर स्पीड क्या थी 60 किलो मीटर प्रति घंटा गी थी अच्छा ये किलो मीटर में है य bulचा है गंटे में है डिवाइड करोगे आपको आंसर मि लेगा घंटे में किसमें घंटे में करना है तो गुड़े क्या कर दो साथ कर दो 18 बेट 15 बार 18 बारrial ससाथ यह educator करने के लिए होता है।ँ हमें क्या करना है घंट को मिनें में convert करना है क्योंकि जब इसमें यहां से कितने आ गए आपकी 24 मिनट और कितने आ गए पचास मिनट थिक पचास मिनट आ गए फिर अब इनको जोड़ दो तो 64 24 होता है 88 और 88 50 कितना होता है 138 इनको प्लस कर दो सबको प्लस कर दो ठीक है कितना आगे 138 मिनट यह आपका आंसर हो जाएगा ठीक है अगर यह बात नहीं समझ मैं 60 से क्यों गुड़ा किये हैं तो आप देखो 16 क्या था किलो मीटर था 15 क्या थी स्पीड थी यानू कि 1 कियो मीटर प्रतिघंटा थी फील ऑब जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपको पता है कि जो हमारा आनसर आएगा वि मौ तो आज के लिए इतना बहुत है अगली क्लास में फिर अकला पेपर हम लोग करेंगे 2014 तक का पेपर हम लोग सॉल्ब करेंगे उसके लिए नेशियंतर रहें के 2019 से 2014 तक का पेपर सॉल्ब कराऊंगा एक्जाम के पहले कराऊंगा ठीक है तो प्रिविए से जरूर आप लोग सॉल्ब करिए और ग्रूप को जॉइन कर लो टेलिग्राम ग्रूप बनाया है वहां पर एक कोई चलती है पढ़े और देखो मैं एक दिन का लिटरनेट पर क्लास डालता हूं यसे आज मैं कल आज में पढ़ेगी तो कल वीडियो नहीं पढ़तेगी कल जो होगा मैं मैंस का टेस्ट लोंगा टेलिग्राम ग्रूप में ठीक है मैं टेस्ट लोंग जो फिर पर हम देने वाले हैं चीक है तो आज के लिए इतना बहुत है